स्वीट्स, मिठाइयाँ। जब भी त्यौहार आते हैं मिठाइयों का बाज़ार में तो बहुत सारी वैरायटी आती है। आज मैं एक वैरायटी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। घर में ही आज हम चमचम बनाएंगे, बिल्कुल एकदम मार्केट जैसा, और रक्षाबंधन सेलिब्रेट करेंगे। तो चलिए cooking स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे निवेदन है कि वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है, आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो यहाँ चमचम बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले लिया है थोड़े से पनीर। पनीर को इस तरह से हाथों से हम क्रश कर लेंगे। आप मिक्सर ग्राइंडर में पनीर को क्रश ना करें। मिक्सर ग्राइंडर में पनीर को क्रश करने से इसमें ऑयल रिलीज़ होता है, घी, जिससे हमारा चमचम नहीं बन सकता है। तो यहाँ पे मैंने देखिए हाथ से ही अच्छे से क्रश कर लिया है। अब यहाँ एक बड़े चम्मच मैं मैदा डाल दूँगी बाइंडिंग के लिए। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए हाथ के जो हथेलियाँ होती हैं उसके नीचे के पोर्शन से इस तरह से हम इसे मैश करते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका स्मूथ डो हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे डो हो गया रेडी। तो थोड़ा सा हम इस तरह से लेंगे डो में से और इसे इस तरह से रोल करते हैं, हम चमचम का शेप देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हाथों के बीच में इस तरह से दबाते हुए काफ़ी स्मूथली, एक भी क्रैक्स नहीं रहना चाहिए, इस बात का हमें ध्यान रखना है। क्रैक्स ना आए इसके लिए अच्छे से पनीर को मसल के डो तैयार करना है। और ये देखिए विदाउट क्रैक्स का मैंने सारा यहाँ पे चमचम का जो रसगुल्ला होता है वो बना के रेडी कर लिया है। तो ये देखिए कितना ही अच्छा लग रहा है देखने में। तो चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले ले लिया है एक कोई भी बर्तन आप ले लें, इसमें एक कप पानी डालेंगे और एक कटोरी चीनी। चीनी को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। यहाँ पे इसे कोई चाशनी नहीं बनाना है, बस चीनी को मेल्ट करना है और एक बॉईल लाना है पानी में। तो यहाँ पे देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और पानी में भी बॉईल आ रहा है अच्छे से। तो जैसे ही पानी में बॉईल आएगा हम अपने सारे चमचम के जो वाइट रसगुल्ले हैं वो डाल देंगे और इसे डालने के बाद हम इसे एक लेट से ढक के इसे रख देंगे करीब 10 मिनट के लिए। धीमी आंच पे यहाँ पे रखे हुए 10 मिनट हो चुका है और ये देखिए हमारा चमचम अच्छे से कुक हो गया है। तो ये देखिए कितना ही अच्छे से इसका साइज़ में इंक्रीज़ आया है। ये काफ़ी पहले से साइज़ में बड़ा हो गया है और काफ़ी फ्लफ़ी, काफ़ी मुलायम बना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा से ये रेडी हो चुका है। तो इसे हम अब इसके चीनी वाले सिरे से निकाल कर इसे कर लेंगे थोड़ा सा ठंडा। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। जैसे ही ठंडा होगा इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो जब तक वो ठंडा होता है हम यहाँ पे बनाएंगे एक कप दूध से रबड़ी। बहुत ही अच्छी रबड़ी बनाएंगे यहाँ पे। तो देखिए हम यहाँ पे रबड़ी बनाने के लिए सिर्फ एक टी वाली जो कप होती है उसी से हमने यहाँ पे फुल फुल क्रीम वाला दूध लिया है। इसे अच्छे से पहले हम स्टर कर देंगे।
तो यहाँ रबड़ी का फ्लेवर बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे एक इलायची कूट के इसके दाने को यहाँ पे डाल दिया है। आप चाहें तो इलायची पाउडर भी थोड़ा सा डाल सकते हैं। और यहाँ पे एक कप दूध से हम बहुत ही अच्छा क्रीमी क्रीमी बनाने के लिए हम लेंगे ब्रेड। ब्रेड के साइड के एजेस को हम कट कर देंगे। तो ब्रेड बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, आप थोड़े से दूध में ब्रेड डाल के बहुत ही अच्छी रबड़ी बना सकते हैं। तो ये देखिए साइड के एजेस को कट करके मैंने दूध में ब्रेड को डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा चीनी, करीब दो चम्मच। और यहाँ पे ले लेंगे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स अच्छे लगते हैं आप वो डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने काजू बादाम लिया है। तो सभी चीज़ों को हम डालकर इसका फ्लेम को लो रख के इसे धीरे धीरे हम दूध को सूखने तक इसे कुक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छे से मेल्ट हो चुका है चीनी भी और हमारा जो ब्रेड है वो भी यहाँ पे मैश करके मैंने मिक्स कर दिया है। तो ये देखिए फटाफट क्विक तरीका है आपको कम दूध में बहुत ही अच्छी रबड़ी बनाने का। तो ये देखिए बहुत अच्छे से यहाँ पे देखिए दूध एब्जॉर्ब हो चुका है, दूध जल चुका है और काफ़ी अच्छी रबड़ी बनके रेडी हो गई है। आपको ज़रा भी पता नहीं चलेगा कि इसमें ब्रेड डाला गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे ऑफ। हमारी रबड़ी ऑलमोस्ट तैयार हो गई है ठंडी होने के बाद और गाढ़ी हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब इसे हम कर लेंगे थोड़ा सा ठंडा। और यहाँ पे देखिए हमारा जो चमचम का रसगुल्ला है ये भी काफ़ी ठंडा हो चुका है और काफ़ी स्मूथ, काफ़ी सॉफ्ट है। तो हम इसे इस तरह से बीच में कट कर लेंगे। तो इस तरह से ज़्यादा गहरा कट ना करें ताकि ये दो टुकड़ा ना हो जाए। अच्छे से सिर्फ थोड़ा सा ही कट करना है। तो इसी तरह से हम सारे रसगुल्ले में कट कर लेंगे नाइफ से। तो यहाँ पे देखिए सभी रसगुल्ले को मैंने नाइफ से अच्छे से कट कर लिया है। अब इसमें हमने जो रबड़ी बनाया है उसे फिल कर देंगे। जितना रबड़ी हमारे एक रसगुल्ले में आएगी हम उतना डाल देंगे। तो यहाँ पे ये देखिए अच्छे से मैं इसे फिल कर ले रही हूँ। तो ये देखिए इतना अच्छा लग रहा है ये देखने में। इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है। ब्रेड में और दूध का जो हमने फुल क्रीम दूध डाला था इससे कलर बहुत ही अच्छा आया। अगर आपको कोई और कलर चाहिए तो आप इसमें ग्रीन फूड कलर या फिर ऑरेंज फूड कलर डाल सकते हैं। तो यहाँ पे सभी को मैंने रबड़ी भर के तैयार कर लिया है। अब इसकी गार्निशिंग कर देंगे हम थोड़े से पिस्ते के साथ ताकि इसका लुक थोड़ा अच्छा दिखे और एकदम मार्केट जैसा। तो ये देखिए सभी को मैंने गार्निशिंग कर दिया है। कितना ही अच्छा लग रहा है देखने में, है ना, एकदम मार्केट जैसा। अगर आप किसी को भी सर्व करेंगे, किसी भी मेहमान को या फिर अपने भाई को रक्षाबंधन पे, तो बहुत ही खुश हो जाएंगे। बहुत ही अच्छा ये रेसिपी है, आप ज़रूर इस रक्षाबंधन में ट्राई करिए। और ये देखिए एकदम मार्केट जैसा लग रहा है, लग ही नहीं रहा कि घर का बनाया हुआ है। तो आप भी कम इंग्रेडिएंट्स में बहुत ही बेहतरीन और महंगी मिठाई बना सकते हैं घर पे। तो आज आपको ये रेसिपी कैसी लगी, I hope अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं।
आज के लिए इतना ही, फिर आपसे जल्द ही मिलूंगी नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।